Hello friends, sandhyakicooking में आपका स्वागत है। देखिए, आज हम बनाते हैं सिर्फ दो पके हुए केले से इतनी लाजवाब मिठाई। देखिए, जो केले हमारे घर में लोग नहीं खाते हैं, दाग वाले हो जाते हैं, उन केलों को हम फेंकने से अच्छा है कोई एक अच्छी सी मिठाई बना लें। देखिए, हमने इसके लिए दो केले लिया है और हम ले लेंगे आधी गिलास दूध। ये वज़न में करीब सौ ग्राम होगा। और केले में डाल के इसे हम ढक के दो मिनट तक पकाएंगे। उसके बाद इसे हम फिर से खोल के देखेंगे और इसे सभी केलों को मैक्स कर लेंगे हम। देखिए अच्छे से, ताकि इसमें गुठली न रहे। दो तीन मिनट पक जाने के बाद ये इजीली मैक्स हो जाता है। इसे मैक्स करने में कोई दिक्कत नहीं होती है। और एक चीज़ हम लेंगे, एक दूसरी कढ़ाई, उसमें हम डालेंगे दो चम्मच देसी घी और एक कटोरी चावल का आटा। आप इसके जगह पे गेहूं का आटा भी ले सकती हैं और सूजी भी ले सकती हैं, आपको जो भी सुविधा लगे। वैसे सूजी भी लेंगी तो बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा इस मिठाई का। और इसे मीडियम फ्लेम पे हम दो तीन मिनट भूनेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि हमारी जो भी वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। देखिए, चावल का कलर जो है चेंज हो चुका है। अब हम फिर से उसी केले वाली कढ़ाई में इस चावल के आटे को हम डालेंगे। और एक चीज़ का ध्यान रखें, इस टाइम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखें या बंद कर दें, नहीं तो ये गुठलियाँ पड़ जाती है, इसलिए हमने तो बंद ही रखा है। फिर उसके बाद मीडियम फ्लेम पे इसे चलाते हुए पकाए। देखिए, पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम गैस को जला लेंगे इसे ताकि गुठलियाँ ना पड़े। अब इसमें डालेंगे हम मीठा अनुसार चीनी। ये हमने चार चम्मच लिया है, आपका जितना हो उतना उसके अनुसार ले लें चीनी को। वैसे भी केला तो मीठा ही होता है और दूध भी थोड़ा मलाई वाला था, इसलिए हम चीनी को कम डाल रहे हैं। देखिए, और एक चम्मच कुटी हुई इलायची। ये है थोड़ा सा food colour, yellow food colour. आपकी मर्ज़ी हो तो डालें या स्किप कर दें, लेकिन हमने थोड़ा सा डाला है ताकि केला का कलर जो है पीला ही होता है, इसलिए हम केले की मिठाई में सोचा कि केले के कलर की ही बनाएं। देखिए, इसे चलाते हुए लगातार चलाते रहें। ये दो तीन मिनट में पूरा डो के फॉर्म में आ जाएगा। देखिए, तब समझिए हमारा परफेक्ट बन चुकी है मिठाई। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और हम लेंगे इसे जमाने के लिए आप चाहें तो कोई ट्रे का भी यूज कर सकती हैं। हमने एक छोटा सा डिब्बा लिया है, आप जिसमें चाहें उसमें इसे जमा सकते हैं। इसके ऊपर हमने एक पेपर लगा के इसे अच्छे से सेट कर देंगे। देखिए हमारी भी मिठाई जो है सेट हो चुकी है। एक बार ज़रूर बना कर देखना, बहुत ही अच्छी लगती है। इसे सेट करके हम ऊपर से थोड़ा सा बादाम डाल, कटी हुई बादाम छिड़का है। अब इसे हम डिमोल्ड कर लेंगे। ये ईजली निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होती है। देखिए अब हम इसकी पीसेज को कट करेंगे। आप अपनी मनपसंद की पीसेज में कट कर सकते हैं। हमने तो लंबे शेप में रखा है, आपको जैसा पसंद हो वैसा पीस कट कर लें। और देखिए कितना परफेक्ट जमा है हमारा केले की मिठाई। सिर्फ दो तीन पके केले से हमने बना, बनाया है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। देखिए इसकी हमने सभी पीसेस को कट कर लिया है, लंबे ही शेप में हमने कट किया है। आपकी जैसी इच्छा हो वैसे कट करें और सर्व, सर्व करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।